हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो ये है आपका Class IV EVS और हम स्टार्ट करने वाले हैं new chapter, chapter fifth, Anita and the honeybees. Okay, तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये आपका चैप्टर फिफ्थ है, Anita and the honeybee. Okay, तो एक गर्ल्स है जिसका नाम है my name is Anita Kushwaha. तो उसका एक लेटर है जहाँ पे वो कह रही है कि my name is Anita Kushwaha, I live in a Bochaha village, this is in Muzaffarpur district in Bihar. तो वो कहाँ रह रही है? एक आपका विलेज है बोचाहा विलेज जो कि पड़ता है मुजफ्फरपुर में, जो कि है बिहार में। ओके, अभी हम मैप में लोकेट करेंगे कि बिहार कहाँ है और ये मुजफ्फरपुर कहाँ पड़ता है। I stay with my parents and two younger brothers. तो वो अपने पेरेंट्स के साथ और दो यंगर यानी कि छोटे जो भाई हैं उसके, उनके साथ वो रहती है। I study in college, अभी वो कॉलेज में पढ़ रही है। बिसाइड स्टडिंग, स्टडी के साथ साथ वो आई टीच यंग चिल्ड्रंस, वो जो छोटे बच्चे होते हैं उनको क्या करती हैं, उनको पढ़ाती भी हैं। I also keep honey bee, और हनी बी को क्या करती है, वो केयर भी करती है। तो हनी बी एक प्रोडक्शन है, आप देखोगे एपीकल्चर एक होता है आपका, बाद में पढ़ना आगे जाके हर क्लासेस में एपीकल्चर कि कैसे हम नर्चर करते हैं, कैसे आप बी कीपिंग करते हो आप हो। तो उन सब चीज़ों में हमें क्या मिलता है, हनी मिलता है, वैक्स मिलता है, ये प्रोडक्ट हमें देखने को मिलते हैं। Okay, all this has not been easy for me. इतना सब कुछ करती है तो जाहिर सी बात है किसी के लिए भी ये बहुत ईजी नहीं होगा। व्हेन आई वाज यंग, जब मैं यंग थी, यानी कि जब बोल रही थी जब मैं यंग थी, यानी आपके एज में, I use to spend all my times with my goats as they graze for food. तो वो सारा समय जो होता था मैं अपने जो बकरी होती थी उसके साथ बिताती थी और जो घास चरती थी उसी की मैं देखभाल करती थी। I always wanted to go to school, मुझे हमेशा स्कूल जाना पसंद था। But my parents did not like, लेकिन मेरे पेरेंट्स को ये पसंद नहीं था बिल्कुल भी। The idea of girls going to school, कि कोई लड़की जो होती है गर्ल्स स्कूल जाए। तो अभी भी आप देखोगे तो बहुत से ऐसे एरियाज़ मिलेंगे इंडिया में आपको, बहुत से ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे इतना डेवलपमेंट नहीं एजुकेशन का है, वहाँ पे लोग अपनी जो बच्चियाँ होती हैं, जो गर्ल्स होती हैं, उनको पढ़ने के लिए नहीं भेजते हैं। ओके, तो सेम केस ही Anita के साथ भी है, Anita कुशवाहा के साथ भी है, जो कि मुजफ्फरपुर में रह रही है अभी। तो ये देखो हम लोग लोकेट करने वाले हैं बिहार। तो ये देखो ये है आपका बिहार, तो आपके जस्ट वेस्ट बंगाल से सटा हुआ। ओके, तो ये बिहार जिसका कैपिटल क्या है, everyone know the capital of Bihar is Patna. Okay, तो पता ही होगा आपको। तो हमें लोकेट करना है मुजफ्फरपुर, यानी कि जो Anita कुशवाहा का जो बोल सकते हैं एक तरह से डिस्ट्रिक्ट, जो डिस्ट्रिक्ट है, तो वो है आपका मुजफ्फरपुर। तो ये देखो मुजफ्फरपुर एरिया आपका है, ये है मुजफ्फरपुर। ओके, ये पूरा बिहार आपका है और ये आपका है मुजफ्फरपुर। ओके, तो गांव का जो नेम है उसके क्या है, बोचाहा। ठीक है, तो ये आप भूलना नहीं।
अब हम आगे बढ़ते हैं, अ ड्रीम ऑफ स्कूल। तो अब देखो उसके सपनों का स्कूल क्या है। One day I peeped into the school in my our village. जब वो एक दिन अपने स्कूल अपने जो गांव का स्कूल है वहाँ जब पहुँचती है, I could not stay away, ठीक है, तो वो ज़्यादा समय तक नहीं रह पाती है। I silently went and sat down behind the children. तो वो क्या करती है, जो बच्चे होते हैं और बहुत ही शांति से क्या करती है, वहाँ पे बैठ जाती है उनके पीछे, जो बच्चे होते हैं स्कूल्स में उनके जाके पीछे वो बैठ जाती है। I felt so happy, तो उसकी जो फीलिंग होती है उसको बहुत ही क्या मिलता है, हैप्पी, हैप्पीनेस मिलता है आपको है, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम स्कूल जा रही है, तो फर्स्ट टाइम आप स्कूल जब जाओगे तो आपको काफ़ी हैप्पी फील होगा। I went home and picked up courage to talk to my parents about going to school. तो अब जब मैं, जब वो घर जाती है तो अपने पेरेंट्स से इस बारे में डिस्कस करती है, बताती है आ, कि स्कूल कैसा था, कैसा उसको स्कूल लगा। But they told me clearly, लेकिन उसके पेरेंट्स ने बिल्कुल साफ कर दिया, that I would not do so, ये मैं नहीं कर सकती। That day I cried, उस दिन वो बहुत ही रोई, बहुत ज़्यादा रोई उस दिन, क्योंकि उसके पेरेंट्स ने कहा कि आज के बाद आप स्कूल नहीं जाओगे, ठीक है, जो गर्ल्स थी Anita उससे बोला उन्होंने। नेक्स्ट अब देखो क्या है, वन ऑफ द टीचर्स, तो जो शिक्षक थे, जो टीचर्स थे वहाँ के, इन माई विलेज, वो विलेज में उसके आए, एक्सप्लेन टू माई पेरेंट्स, और पेरेंट्स को उन्होंने समझाया कि why it is important to study, कि स्टडी क्यों इतनी इंपॉर्टेंस है। द टीचर टोल्ड, टीचर ने बोला कि them that they would not have to pay anything for my education up to class fifth. तो आपकी जो बच्ची है वो स्कूल आएगी, उसको क्लास फिफ्थ तक, यानी आपको कोई भी फीस पे नहीं करनी है, सब कुछ फ्री है। Okay, the teacher said that it was the right of every child go to school. तो टीचर ने बताया कि ये बच्चों का क्या है, राइट है, बिल्कुल अधिकार है कि हर बच्चा क्या है स्कूल जाए। समहाउ माई पेरेंट्स अग्री, तो ठीक है मेरे पेरेंट्स तो मान गए कुछ समय के लिए। I started going to school, और मैं स्कूल जाना स्टार्ट कर दी। I did not get high marks, मेरे इतने हाई मार्क्स तो नहीं आ रहे थे, यानी कि जो Anita थी उसके इतने हाई मार्क्स तो नहीं आ रहा था। But I always ask my ask many questions, लेकिन आप ही की तरह टीचर्स को परेशान करने के लिए, मे बी परेशान करने के लिए हो सकता है, या अपनी क्वेरी को, जो भी क्यूरोसिटी आपकी है उसको फिलअप करने के लिए, फुलफिल करने के लिए, दे आस्क मेनी क्वेश्चंस, तो वो भी बहुत ही क्वेश्चन पूछती थी, लेकिन रेलेवेंट क्वेश्चन पूछती थी। ओके, अब नेक्स्ट हमें क्या है देखना है, यहाँ पे कुछ एक चार्ट बना हुआ है जहाँ पे कुछ चीज़ें हैं और उसका मनी स्पेंड देखा दिया गया है। तो find out how much money do you spend in one year for various school related things. तो आप थोड़ा सा काउंट करके देखो कि एक साल में आपका जो स्पेंड है इसको एजुकेशन पे वो कितना हो जाता है आपके पेरेंट्स का। जैसे आपका फ़ीस है तो अप्रॉक्स हम मंथली फ़ीस लेके चल रहे हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़, तो आपका ट्वेल्व मंथ का जो फीस हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, आप काउंट करो, ये होगा आपका six thousand. Okay, travel to school and back, आप स्कूल ट्रैवल देख लो, आपका स्कूल ट्रैवल फाइव थाउजेंड, अगर आप कार यूज़ कर रहे हो, मोटर बाइक यूज़ कर रहे हो तो फाइव थाउजेंड तक ये भी काउंट हो जाएगा। उसी तरह से नोटबुक है तो साल में कितने नोटबुक लग रहे हैं आपका, अप्रॉक्स हम टू थाउजेंड लेके चल रहे हैं। पेन पेंसिल स्टेशनरी है, वन थाउजेंड तक आपका स्पेंड हो जाता है इसमें। यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म पे आपका टू थाउजेंड तक स्पेंड हो जाता है आपका। स्कूल बैग आपका वन थाउजेंड तक स्पेंड हो जाता है। लंच बॉक्स है आपका थ्री हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड भी हो सकता है। वेट, शूज़ है आपका वन थाउजेंड, तो जिस जैसा शूज़ होगा वैसा प्राइस होता है आपका। तो टोटल आप क्या करना, टोटल आप काउंट करना कि कितना स्पेंड हो रहा है आपका, ठीक है। अब इसके कैलकुलेट करके आप इस अपनी बुक में इसको फिलअप करना। तो ये वन ईयर का है आपका पूरा spend in education. Okay, next आपके पास है कि how much money did you spend on your book this year. तो इस साल आप अपने बुक्स पर आ, कितना मनी स्पेंड कर चुके हो। तो आपका जो क्लास फोर है उसमें आपका E V S, Hindi, math, okay, English etcetera आपकी बहुत सी बुकें हैं जो आप परचेज़ करोगे। तो उसका जो स्पेंड है आप बताओ ना कितना स्पेंड हो रहा है, वन थाउजेंड हो रहा है, टू थाउजेंड हो रहा है, तो जितना भी स्पेंड हो रहा है आप उसको यहाँ पे राइट डाउन करना। और नेक्स्ट आपके पास है what kind of school uniform would you like to wear. तो किस तरह का यूनिफॉर्म आपको पहनना पसंद है। Draw a picture of it in your notebook and colour it. तो आपको क्या करना है, पिक्चर्स ड्रॉ करना है, उसको कलर करना है। तो आपका जो केवी है, केवी स्कूल, तो आप देखो यहाँ पे केवी स्कूल्स में आपको इस तरह की यूनिफॉर्म देखने को मिलती है। ओके, ये यूनिफॉर्म आपके पास भी होगी। नेक्स्ट आपके पास है make two groups in the class. आपको क्लास में दो ग्रुप्स बनाने हैं, क्या करना है, डिबेट करना है। और टॉपिक क्या दिया गया आपको है, we should have uniform in school. तो यूनिफॉर्म होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए स्कूल में, चलो इस पर डिबेट करना आपको है। तो दो ग्रुप बना दो। देखो इस तरह से डिबेट तो बिल्कुल नहीं करना आपको है, ठीक है, कि लड़ाई हो जाए, मारपीट कर लो आप वहाँ पे, तो ये नहीं करना आपको है। ओके, और इस तरह से भी नहीं करना है कि आपको डिबेट के लिए बोला जाए तो समझ लो आपकी छुट्टी हो गई, नहीं, क्लास आपकी चल रही है, बस आपको डिबेट करना है। और इस तरह से तो बिल्कुल भी नहीं करना जैसे कि पार्लियामेंट में होता है, ठीक है, वहाँ पे तो फाइट ही हो जाती है। ओके, तो देखो इन फेवर, अगर कुछ बच्चे क्या हैं, टॉपिक क्या है, in favour of topic, in favour of the topic, अगर हमें टॉपिक में अगर आप फेवर कर रहे हो तो we should have uniform in school. तो कुछ बच्चों का क्या हो सकता है, हम यूनिफॉर्म को सपोर्ट करते हैं। क्यों सपोर्ट करते हैं यूनिफॉर्म को? यूनिफॉर्म जो होता है स्कूल का, itself bring the concept of uniformity in the name. तो क्या होता है, पूरी यूनिफॉर्मिटी बना देता है आपका जो अगर यूनिफॉर्म, अगर आप कॉन्सेप्ट जो है आपका, ठीक है। यूनी मतलब क्या है ना, यूनाइट, ठीक है, आप क्या हो, यूनाइट हो एक तरह से हो। When all student come dress, जब सारे बच्चे एक ही ड्रेस में आते हैं, In the school uniform they all are considered equally. तो क्या होते हैं, सब इक्वली कंसिडर होते हैं, ठीक है, सब एक ही समान है। Irrespective of the their caste, न तो कोई कास्ट वहाँ पे होता है, न तो रिलीजन होता है, न तो सोशल स्टेटस होता है कि कौन अमीर है कौन गरीब है। All poors and rich sit together, तो जितने भी पुअर्स हैं रिच बच्चे हैं वो एक साथ बैठते हैं। Wearing the same colour of equality, एक ही कलर का जो यूनिफॉर्म होता है उसे पहनते हैं। School uniform also brings discipline, तो यूनिफॉर्म क्या होता है, आपको डिसिप्लिन भी सिखाता है। Among student as they all come neatly and properly dress up, तो हमें क्या करना चाहिए, नीटली और प्रॉपरली ड्रेसअप होना चाहिए। तो ये एक तरह से डिसिप्लिन भी आपको सिखाता है। Student do not get distract by the different colours and different designs of cloth. तो इससे क्या होता है, जो स्टूडेंट्स हैं वो डिस्ट्रैक्ट भी नहीं होते हैं कि uh, दूसरे बच्चे ने काफ़ी डिफरेंट कलर का जो है डिज़ाइन है, कलर है, जो क्लोथ है वो पहन के आया है। तो इससे क्या होता है, डिस्ट्रैक्शन भी आपको देखने को नहीं मिलता है by other student. It also save money, इससे क्या होता है, आपकी मनी भी सेव होती है, क्योंकि हमें क्या करना है, दो ही आपका जो ड्रेसअप है यूनिफॉर्म अगर आपने दो बनवा लिया है तो पूरे साल आपका वो चल सकता है। और buying new clothes for school, तो आपको न्यू क्लोथ्स के लिए पैसे स्पेंड नहीं करने पड़ते हैं कि हमें नया नया जो नए कपड़े हैं वो हर दिन पहन के जाना है, तो उस पर क्या होगा, बहुत ही आपका पैसा खर्च होगा। Also uniform help to distinct student of one school from other school. देखो आपका जो है स्कूल, जैसे के वी स्कूल आपका है, तो वो आपको क्या करता है, सेपरेट कर देता है कि आप के वी के बच्चे हो या फिर आदरा पब्लिक स्कूल के बच्चे हो, तो वो अलग अलग सेपरेशन आपको भी देखने को मिल जाता है। Thus all school should have a proper uniform to bring unity among student. तो सारे स्कूल्स को क्या करना चाहिए, प्रॉपर यूनिफॉर्म फॉलो अप करना चाहिए, जिससे क्या हो, यूनिटी हो स्टूडेंट के बीच में, and build self confidence among them, और साथ में क्या हो, सेल्फ कॉन्फिडेंस भी डेवलप हो। ओके, अब देखो दूसरा ग्रुप हमारे पास है जो अगेंस्ट है टॉपिक के। We should have uniform in school, have uniform in school. अब क्या है, तो सपोर्ट में पहला वाला क्या था, सपोर्ट में था कि यूनिफॉर्म होना चाहिए। अब we should have uniform in school, अब होना चाहिए, अब नहीं होना चाहिए कि होना चाहिए। दूसरा वाला क्या है, बोल रहा है कि नहीं हमें पसंद नहीं है। क्यों नहीं पसंद है, देखो यहाँ पे क्या है, we know that all human beings are characterise by their own style. हमें पता है कि सारे ह्यूमंस में एक ही तरह के कैरेक्टर नहीं होते हैं, सबका एक यूनिक कैरेक्टर होता है और सबका यूनिक स्टाइल होता है और यूनिक चॉइस होती है। But uniform does not allow student to carry their style. लेकिन स्टूडेंट जो यूनिफॉर्म होता है वो स्टूडेंट को कैरी नहीं करने देता है कि हम अपना स्टाइल दिखा सकें। Okay, most of the private schools this day provide uniform at very high price. अब इसमें देखो जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो यूनिफॉर्म्स क्या करते हैं, खुद ही प्रोवाइड करना शुरू कर देते हैं, खुद की दुकान खोल लेंगे और यूनिफॉर्म देना बेचना शुरू कर देंगे, वो भी हाई प्राइस पर, which are sometimes difficult to afford by student of middle class family. तो ये क्या होता है, अफोर्ड नहीं कर पाते जो मिडिल क्लास फैमिली होती है, वो जो स्टूडेंट होते हैं वो इसको अफोर्ड नहीं कर पाते हैं।
This become very stressful for student, ये बहुत ही तनावपूर्ण होता है किसी भी स्टूडेंट के लिए। Because if they want buy this buy those expensive uniform, अगर वो इसको बाई नहीं कर पा रहे हैं, then they will be punish in the class, तो उनको क्या मिलता है, पनिशमेंट भी मिलती है क्लास में। So this is the major reason, तो इनको लग रहा है कि ये मेजर रीज़न है कि I don't support the concept of uniform in school, तो इस वजह से ये इसको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं यूनिफॉर्म को स्कूल में। ओके, नेक्स्ट आप देखते हैं, बात करते हैं Anita की, Anita कुशवाहा की, स्टेइंग इन स्कूल। अब वो स्कूल पढ़ने जा रही है, तो the time passed and soon I completed class fifth. अब जैसे समय बीतता है उसका जो क्लास फिफ्थ है वो कंप्लीट हो जाता है। I knew that, वो जानती है, we would need to spend more in class six. अब उसको पता है जैसे जैसे क्लास आपकी बढ़ते चली जाएगी तो आपका जो स्पेंड है वो क्या होगा, बढ़ता चला जाएगा। My parents said that it was time for me to leave school. अब पेरेंट्स ने बोल दिया कि अब नहीं, अब स्कूल नहीं होगा आपका, अब आपको स्कूल छोड़ना है। But I wanted to study more, लेकिन Anita का क्या मन है, उसको स्टडी और करनी है और पढ़ना है, क्लास सिक्स पास करना है, सेवन करना है, एट करना है, नाइन्थ करना है, टेंथ करना है, इलेवेंथ करना है, ट्वेल्थ करना है, उसके आगे ग्रेजुएशन करना है, फिर पीजी करना है, इवन पीएचडी भी करना है, जो ऐसा भी हो वो पढ़ना चाहती है। और भी I found a way to do this. अब वो उसको एक तरीका मिला कि इसे मैं कैसे कर सकती हूँ। तो उसने क्या किया, started to teach younger children, तो छोटे बच्चों को वो पढ़ाने लगी। अब सोचो क्लास फिफ्थ में है, ऑलरेडी फिफ्थ पास कर चुकी है, क्लास सिक्स में वो जाने वाली है और छोटे बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया उसने। Okay, from the money that I got, तो उससे क्या होता है, जो छोटे बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दी थी उसको पैसे मिलना लग, पैसे मिलने लगते हैं उसको। I was able to continue my own study, इससे क्या होता है वो कंटिन्यू कर सकती है अपने स्टडी को, क्योंकि अगर पैसे अर्न करेगी तो क्या होगा, अपने स्टडी को कंटिन्यू कर सकती है, क्योंकि जो क्लास, जो हायर क्लासेज है उसमें स्पेंड बढ़ेगा तो वो अर्निंग के थ्रू स्पेंड्स को फिलअप कर सकती है। वन स्वीट मेमोरी, अब देखो एक कहानी है, काफ़ी स्वीट कहानी है यहाँ पे है कि उसके साथ क्या हुआ जब वो क्लासेस लेना शुरू कर दी। तो I remember some older boys in my village, तो जो कुछ ओल्डर बॉयज़ यानी कि उससे जो बड़े बच्चे थे, जो बॉयज़ थे जो उसके गांव में, also use to teach young childrens, तो वो भी क्या करते थे, छोटे बच्चों को पढ़ाते थे। They did not like it, लेकिन अब देखो मार्केट में कोई नया आएगा तो क्या होगा, कंपटीशन बढ़ेगा, तो जाहिर सी बात है जो पुराना होगा उसको पसंद नहीं आएगा। It when I start teaching, कि अगर मैं जो Anita बोल रही थी कि मैं जब पढ़ाना स्टार्ट कर दी तो उन लोगों को क्या हुआ, इसे पसंद नहीं था। They started to scold and scare the children, तो वो जो बच्चे आते थे मेरे यहाँ पढ़ने Anita के यहाँ, उनको क्या करने लगे, डराने लगे, धमकाने लगे कि वहाँ नहीं जाना है पढ़ने आपको। So that they would not come to me, तो बच्चे क्या हैं, छोटे बच्चे डर जाएंगे, तो वो वहाँ पढ़ने नहीं आ रहे, पढ़ने नहीं आने <coughs> आ रहे आ रहे थे Anita के यहाँ। लेकिन हुआ क्या, फॉर सम टाइम्स, लेकिन कुछ समय बाद all the children except two, सारे चिल्ड्रन केवल दो बच्चों को छोड़कर स्टॉप कमिंग टू मी, सारे दो बच्चे आ रहे थे केवल और सारे बच्चे आना बंद कर दिए। But soon they all come back because I use to teach, लेकिन कुछ समय बाद क्या हुआ, सारे बच्चे आने लगे। क्यों आने लगे? क्योंकि I use to teach them with love and care. तो वो बच्चों को बहुत ही प्यार से, बहुत ही केयर से पढ़ा रही थी, इस वजह से सारे बच्चे फिर से आने लगे। ओके, तो आप भी स्कूल आओगे तो टीचर्स भी आपको काफ़ी अच्छे से विथ लव एंड केयर आपको टीच करते हैं। ओके, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे आपके पास है लेट्स टॉक, चलो हम बातें करते हैं। Do you know someone who wanted to study, तो क्या आप uh, किसी को जानते हो जो पढ़ना चाहता है, but could not do so, लेकिन वो पढ़ नहीं पा रहा है। Talk about them in the class, जब आपका स्कूल ओपन हो या फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन बताओ कि अगर ऐसा है तो बताओ मुझे कौन है जो पढ़ना चाहता है लेकिन पढ़ नहीं पा रहा है। तो आप चाहो तो इसको आंसर इस तरह से भी लिख सकते हो, यस आपके लिए एग्जाम्पल के बेस पे है, मे बी आपके एरिया में जो हो आप उसको उसी अकॉर्डिंग आप आंसर करना। There a boy in our neighbourhood who wanted to study but he had discontinue study after class eight due to poor financial condition of his family. हाँ, तो एक बच्चा है यानी कि लड़का है मेरे नेबरहुड यानी कि पड़ोस में, जो पढ़ना तो चाहता है, उसकी पढ़ाई जो है क्लास एट तक हुई है, उसके बाद उसने पढ़ाई छोड़ दी क्योंकि उसकी जो फैमिली की जो फाइनेंशियल कंडीशन थी वो काफ़ी ख़राब थी। He had to start working, और उसने काम करना शुरू कर दिया है for earn for his family, पैसे कमाने के लिए फैमिली के लिए। But he is very passionate about study, लेकिन वो काफ़ी पैशनेट स्टडी के लिए है। And is now planning to continue, और वो प्लान कर रहा है कि स्टडी कंटिन्यू करने के लिए थ्रू डिस्टेंस लर्निंग। तो ये डिस्टेंस लर्निंग जो है यानी कि ओपन स्कूलिंग जो है उसके थ्रू क्या करना चाह रहा है, वो पढ़ना चाह रहा है। He is an inspiration for all, वो क्या है, लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन का काम करेगा। नेक्स्ट आपके पास है every child has a right to right to freedom, free education up to class eight. तो आप देखोगे सारे बच्चों के पास क्या है, राइट टू फ्री एजुकेशन है। एक आप देखोगे इंडिया में एक लॉ भी है आपका राइट टू एजुकेशन का, जिसे बोलते हैं हम नॉर्मली आर टी ई, ठीक है। आर टी ई के थ्रू क्या है, सारे बच्चों का सिक्स से लेके जो सिक्स ईयर्स लेके फोर्टीन ईयर्स तक के बच्चे हैं अगर एज ग्रुप में हैं तो उनको क्या है, right to free education up to class eight तक है। Do you think that all childrens are able to study up to class eight, तो क्या आपको क्या लग रहा है कि सारे बच्चे क्लास एट तक पढ़ते हैं? अगर पढ़ते हैं तो बिल्कुल आप डिस्कस करो इस पर। तो आप इसका आंसर इस तरह से भी लिख सकते हो, all childrens are not able to study up to class eight. तो सारे बच्चे क्लास एट तक नहीं पढ़ पाते हैं। क्यों नहीं पढ़ पाते हैं? Due to some unavoidable reasons, जैसे फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, घर पे बर्डन है आपका, बच्चों पे बर्डन है, तो वो टाइम नहीं मिल पाता है, तो वो नहीं पढ़ पाते हैं। One reason can be that school would be far away. तो यहाँ देखो एक रीज़न और भी दिया गया है कि स्कूल काफ़ी दूर हो गया है, इस वजह से वो नहीं जा पाते वहाँ पे। For their homes. Another major reason is that their parent don't want, उनके पेरेंट्स ही नहीं चाहते हैं them to go to school as they want their children to help them in earning extra income for family. अब उनके पेरेंट्स ही नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि मेरा बच्चा है, अब क्लास एट तक पढ़ लिया या क्लास फिफ्थ तक पढ़ लिया है, अब क्या करे, काम करे, तो उससे क्या होगा, पैसे मिलेंगे, हमारी जो फैमिली की है अर्निंग वो बढ़ जाएगी। तो ये वो सोचना शुरू कर देते हैं। ओके, तो अब हम जो आपका नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम इसी को कंटिन्यू करेंगे। I hope आपको इस सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.